Back to my another video. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान पैरामेडिकल काउंसलिंग की तरफ से जो एडमिशन प्रोसेस शुरू हुई है उसमें जो क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं हमारे एप्लीकेशन फॉर्म में, तो डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो बात करते हैं हमारे जो कि राजस्थान पैरामेडिकल काउंसलिंग के एप्लीकेशन फॉर्म में जो डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं उसके बारे में। तो इसका फर्स्ट डॉक्यूमेंट आपका लगने वाला है जो कि आपकी टेंथ की जो कि मार्कशीट है वो लगेगी। माध्यमिक सेकेंडरी कक्षा की अंक तालिका में उत्तीर्ण प्रमाण पत्र आप पास होनी चाहिए टेंथ में और उसकी मार्कशीट आपकी लगेगी। And ten plus two senior secondary की ट्वेल्थ आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट इसमें लगेगी। आप कोई सी भी स्ट्रीम से पास हो, पीसीबी और पीसीएम, आप साइंस स्ट्रीम से पास हो तो ही आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हो। अब इसकी तीसरी जो कि जो कि प्रव्रजन प्रमाण पत्र यानी माइग्रेशन प्रमाण पत्र है जो कि आपको कॉलेज से मिलता है, वो आपको यहाँ पर ऐड करना होगा। फिर इसका जाति प्रमाण पत्र है यदि लागू हो तो, यदि जाति प्रमाण पत्र आपको यहाँ लगाना होगा। मूल निवास पत्र पत्र भी आपको लगाना होगा। विशेष मूल निवास पत्र यदि आपके पास है विशेष तो वो लगाना होगा। दिव्यांगजन प्रमाण पत्र अगर दिव्यांग हो तो आपको वो प्रमाण पत्र लगाना होगा। विधवा तलाकशुदा हो तो आपको उसका प्रमाण पत्र यहाँ ऐड करना होगा। एक्स सर्विसमैन है तो आपको उसका प्रमाण पत्र यहाँ देना होगा। अल्पसंख्यक हो आप तो यदि यदि आप अल्पसंख्यक में आते हो तो आपको उसका प्रमाण पत्र यहाँ अटैच करना होगा। इसमें अपना हाँ सबसे इम्पोर्टेंट आधार कार्ड, आधार कार्ड भी आपको अपने इसमें सबमिट कराना होगा। तो ये आपको देख सकते हैं यहाँ पर आप ये, ये, ये सभी आपके दस्तावेज अपने एप्लीकेशन फॉर्म में ऐड करने होंगे। तो वीडियो में आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.